दोस्तो साल 2009 से लेकर आज तक टीवी पर प्रसारित हो रहा रोमान चक सीरियल ये रिष्टा क्या कहलाता है में हमें कई बहतरीन अदाकाराईं देखने को मिली हैं और उन्हीं में से दो खूबसूरत अभिरेत्रियां हैं कांची सिंग और शिवांगी जोशी जहां एक ने गा अधारों को निभा कर मशूर होने वाली इन दो मशूर अदाकाराओं में से किसे दिया है दर्शकों ने अपना सबसे ज़ादा प्यार और कौन है दर्शकों की पहली पसंद आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको इन ही सवालों का जवाब देने वाले हैं इन दोनों अद अभिनेत्री कांची सिंग से जिन्होंने सीरिल में गायो यानी की गायत्री का कर्दार अदा किया था इन्होंने जिस तरह से अपनी इस भूमीका को परदे पर पेश किया था वो वाकई काबले त जो अक्सर अपने भाई नक्ष के साथ नोग जोग करती हुई दिखाई देती थी, तो कभी अपनी मासूमियत से दर्शकों का दिल जीती हुई नजराती थी, हाला कि सीरल में इनका ये किरदार सपोर्टिंग रोल था, पर बावजूद इसके इन्होंने अपने इस सहायक को ही सीरल के लिए काफी एहम बना लिया था, जिससे दर्शकों ने अपना इतना जादा प्यार दिया था, कि जब इन्होंने साल 2017 में सीरल से लेफ्ट किया, तो दर्शकों ने एक बार फिर से शो में इनकी वापसी की डिमांड की, हाला कि ये तो पॉसिबल नहीं हो पाया, लेकिन आज गायतरी के किरदार के बलबूते ही इनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर करीब 2.2 मिलिन फॉलोवर्स हैं, अध करें अभिनेतरी शिवांगी जोशी के बारे में, तो भली ही अक्षरा और नैतिक की कहानी के बाद, शिवांगी जोशी उनकी बेटी का किरदार भाते हुए सीरिल की आगे की कहानी को पेश करती हुई नजर आई हो, लेकिन आधे अधूरे मोड पर ही सीरिल को जॉइन करने वाली शिवांगी जोशी इतने कम समय में ही नायरा के किरदार से देश भर में मशूर हो गई हैं, इनकी क्यूट सी स्माइल पर इनकी बहतरीन अ पसलाना पड़ा, जिसका आलम आज ये है कि सीरिल में वापसी कर चुकी शिवांगी जोशी मशूर तो हो ही चुकी हैं, साथ ही इनकी इंस्टाग्राम फॉलोवर्स भी लगातार बढ़ते हुए नजरा रहे हैं, जो अब तक करीब 3.7 मिलिन तक पहुँच चुके हैं, तो म फैन फॉलोईंग को देख कर साफ तोर पर ये पता लगाया जा सकता है कि जहां शिवांगी जोशी ने ना सर्फ कांची सिंग के 2.2 मिलिन फॉलोवर्स का रेकॉर्ड तोड़ते हुए दर्शकों को अपना दीवाना बनाया है, बलकि आज ये देश भर के लोगों की पहली पसंद बन चुकी है, तो दोस्तोस शिवांगी जोशी और कांची सिंग में से आपकी फेवरेट अदाकारा कौन है, आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही छोटे पर्दे से जुड़ी ऐसी और मज़िदार खबरों को जानने के लिए आप ह हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले